19 जून 1970 को जन्मे राहुल गांधी की कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर ताजपोशी 16 दिसंबर 2017 को ही। 2019 आते आते राहुल गांधी की रवानगी भी तय मानी जा रही है। 2019 के आम चुनावों में कांग्रेस की अध्यक्षता कर रहे राहुल गांधी ने इन चुनावों में हार की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ली और साफ़ कर दिया कि वो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर नहीं रहना चाहते। तो क्या अब कांग्रेस लंबे समय बाद बिन गांधी परिवार की हो जाएगी? मतलब साफ़ है कि कांग्रेस का नया अध्यक्ष क्या अब गैर गांधी होगा? देश की सबसे पुरानी कांग्रेस पार्टी के सामने अब नए अध्यक्ष को चुनने की एक बड़ी चुनौती है। ऐसे में सबसे ऊपर सबसे पहले जो नाम सबके सामने आया है वो है अशोक गहलोत का। राजस्थान के मुख्यमंत्री और राजनीति पर अपनी पकड़ रखने वाले अशोक गहलोत का कांग्रेस का अध्यक्ष बनना लगभग तय माना जा रहा है। इतना ही नहीं, एक खबर यह भी है कि अशोक गहलोत के साथ साथ कांग्रेस दो या तीन दूसरे कार्यकारी अध्यक्ष भी बना सकती है। सेम दिल्ली मॉडल, जिस तरह से राजधानी दिल्ली के अंदर शीला दीक्षित के साथ तीन और अध्यक्ष भी बनाए गए हैं, हालाँकि ये अध्यक्ष कार्यकारी हैं, लेकिन सवाल वही है कि अब कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष क्या अशोक गहलोत होंगे? अशोक गहलोत जिनके पास राजनीति का एक लंबा और अच्छा खासा तजुर्बा है, क्या वाकई वो कांग्रेस की कमान संभाल सकते हैं? मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो भी जो नाम सबसे ज़्यादा चर्चा में है वो अशोक गहलोत का है और इसके पीछे जो तर्क दिया जा रहा है वो ये दिया जा रहा है कि अशोक गहलोत सोनिया गांधी के भी करीबी हैं और राहुल गांधी के भी करीबी हैं और अशोक गहलोत के नाम पर प्रियंका गांधी को भी कोई आपत्ति नहीं है। आपको बता दें कि अशोक गहलोत पिछड़ी जाति से आते हैं और कांग्रेस ये भी मान रही है कि जिस तरह से आम चुनावों में narender modi ने बार-बार राहुल गांधी और उनके परिवार पर वंशवाद का आरोप लगाया, तो कहीं ना कहीं अगर अशोक गहलोत जो कि पिछड़ी जाति से हैं उनको कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाता है तो ये बात निकल कर सामने आएगी कि कांग्रेस दूसरे लोगों को भी पूरा मौका देती है और ऐसे में अशोक गहलोत पर दाव खेलना एक सटीक एग्जाम्पल अपने आप में माना जाएगा। कुछ और बातें भी इनके साथ जुड़ी हुई है, जिसमें ये भी कहा जा रहा है कि 2017 के जब गुजरात election थे, जब गुजरात के विधानसभा चुनाव थे, तब अशोक गहलोत ने कमान संभाली थी और गुजरात जो narender modi का गढ़ है, जो देश के प्रधानमंत्री की एक जन्मस्थली और कर्मस्थली है, वहां पर अशोक गहलोत ने कांग्रेस को अच्छी सीटें भी दिलाई थी। तो ऐसे में यही अब एक नाम है जो सबसे ऊपर है। हालांकि इस नाम पर मोहर लगी है या नहीं लगी इस पर अभी कुछ साफ नहीं है, लेकिन कहा यही जा रहा है कि अगले दो से तीन दिनों के अंदर कोई ना कोई नाम निकलकर सामने आएगा और जब नाम निकलकर सामने आएगा तो नाम अशोक गहलोत का हो सकता है। ऐसे में अगर अशोक गहलोत कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं तो भी राजस्थान के जो डिप्टी सीएम है सचिन पायलट, वो राजस्थान के सीएम बन जाएंगे।
एक सवाल ये भी है कि जब राहुल ने अपनी अध्यक्षता के अंदर देश भर में 2019 के आम चुनावों में 423 उम्मीदवार उतारे थे तो उसमें से महज बावन उम्मीदवार ही जीत पाए थे और राहुल गांधी खुद अमेठी की सीट को बचा नहीं पाए थे। ऐसे में क्या दूसरे पर दाव खेलना कांग्रेस के लिए आ, एक आ, कह सकते हैं मास्टर स्ट्रोक हो सकता है? क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि राहुल गांधी ने जब से अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने की बात की है तो कांग्रेसियों का मनोबल टूट गया है। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि जब दो तीन और दूसरे अध्यक्ष होंगे तो देश के अलग-अलग हिस्सों से जो बड़े चेहरे हैं उनको कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर शामिल किया जा सकता है। एक चेहरा उत्तर भारत से हो सकता है तो दूसरा चेहरा दक्षिण भारत से, एक पूर्वी भारत से और एक पश्चिमी भारत से। ऐसे में जो दो से तीन कार्यकारी अध्यक्ष बनाए जाने की एक नई कवायद कांग्रेस पार्टी में शुरू हो गई है, तो क्या वो अब कवायद राष्ट्रीय स्तर पर भी देखी जाएगी? दिल्ली में एक एग्जाम्पल सेट किया गया था, क्या वो एग्जाम्पल अब देश में भी सेट किया जाएगा? लेकिन सवाल वही है, क्या वास्तव में अशोक गहलोत प्रधानमंत्री narender modi के सामने टिक पाएंगे? क्या जिस तरह से देश भर में narender modi और उनकी टीम का मैजिक है, वैसा मैजिक ashok gehlot बिखेर पाएंगे? फिलहाल इस पेशकश में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।